Hello everyone, welcome back to House of Anabolics. मेरा नाम है Riyaz Khan and we are back with new video. आज का हमारा टॉपिक है, बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, anabolic versus SARMs, selective androgen receptor modulators. बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हो रखे हैं, सभी लोग बहुत दबा के यूज़ कर रहे हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना एक वीडियो लोगों को अवेयर करने के लिए इसके ऊपर भी आए कि है क्या, कैसे काम कर रहे हैं, क्या है। तो बेसिकली अब इसमें हम क्या करेंगे, हम इसमें ANABOLICS और SARMS दोनों को कंपेयर करेंगे आपस में। डिसीजन आपका रहेगा कि आपको कौन सा लेना है या कौन सा नहीं लेना है। मेरी तरफ से जो रिकमेंडेशन है वो ये है कि दोनों ही मत लो, और बाकी तो आपका है कि आपको कौन सा लेना है कौन सा नहीं लेना है, वो आप खुद डिसाइड करोगे। चलिए तो फिर वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। अब यहाँ पे हम सबसे पहला पॉइंट जो रखते हैं वो ये रखते हैं कि how anabolics work और how SARMs work. तो अगर हम ANABOLICS की बात करें, हम फॉर एग्जांपल हम एक पर्टिकुलर स्टेरॉइड को यहाँ पे डालें तो यहाँ पर आता है आपका विंस्ट्रॉल ले लेते हैं। विंस्ट्रॉल के अंदर क्या होता है कि विंस्ट्रॉल आपकी बॉडी में जब आप इंजेक्ट करते हो तो वो बॉडी में से फाइब्रिनोलाइसिस को रिलीज करता है, हमारे ब्लड स्ट्रीम में डालता है, जिसकी वजह से एपिडर्मिस फैट हटने में मदद होती है, इसलिए हम विंस्ट्रॉल का यूज़ करते हैं। ऐसे ही आप प्रोपिनेट को अगर देख लो तो आप प्रोपिनेट जब बॉडी में डालते हो तो अस्सी एम जी टेस्टोस्टेरोन आपकी बॉडी में वन टाइम में थ्रो करता है, जिसकी वजह से आपकी बॉडी में थर्मोजेनिक इफेक्ट को जनरेट करता है और आपकी बॉडी से फैट का रिडक्शन कर पाता है। अब आप मुझे ये बताइए SARMS कैसे काम करता है? किसी के पास कोई आंसर ही नहीं होगा यहाँ तो, क्योंकि लोगों को पता ही नहीं वो काम कैसे करता है। आप उसे खा रहे हो, अंदर जाके क्या कर रहा है आपको खुद ही नहीं मालूम है, तो आपको कैसे पता चलेगा? और कोई भी आपको नहीं बता सकता है कि वो कैसे काम कर रहा है, क्योंकि उसके ऊपर जो रिसर्च अवेलेबल है वो बहुत लिमिटेड है या फिर ना के बिल्कुल ही नहीं है कई SARMS के ऊपर तो, कि कोई रिसर्च ही बची नहीं है उनके ऊपर। और जिनके ऊपर बची है वो इतनी लिमिटेड रिसर्च है कि उनके बिहाफ पे आप कुछ नहीं बोल सकते इंसान को कि वो क्या होने वाला है उसके साथ। फिर ऐसे टाइम पे हम ऐसी अजीब चीज़ का इस्तेमाल क्यों कर रहे हैं जब हमें किसी चीज़ के बारे में पता ही नहीं है वो कैसे काम कर रही है। दूसरा जो सबसे ज़्यादा टॉपिक उठाया जाता है जब लोग SARMS की बात कर रहे होते हैं अपनी वीडियोज़ में या बाहर भी, तो ये बोलते हैं कि स्टेरॉइड आप लोगे ना तो आपका जो है ना टेस्टोस्टेरोन लेवल बंद हो जाएगा, आपका जो है डी एच टी लेवल बंद हो जाएंगे, आपके को जो है प्रोस्टेट बड़ा हो जाएगा, आपका जो है लिवर ख़राब हो जाएगा, आपकी जो है किडनी ख़राब हो जाएगी। ठीक है, हमने सब कुछ मान लिया आपकी बात कि ये सब कुछ कुछ हो जाएगा, यानी कि उन सबको पता है कि स्टेरॉइड कहाँ कहाँ पे जाके आपको इफेक्ट डालता है। अब बात करते हैं SARMS की कि SARMS के साइड इफेक्ट्स क्या हैं, वो आपको कहाँ कहाँ जाके इफेक्ट डालता है। अब वो जो सो कॉल्ड गुरुजी जो आपके बने बैठे हुए हैं वो आपको ये बताएंगे कि नहीं भैया, SARMS को आपको कोई साइड इफेक्ट देता ही नहीं है, आप जो है इसको तीन महीना चार महीना खाओ, फिर बंद करके फिर से खाओ, कोई साइड इफेक्ट नहीं आएगा, जीरो साइड इफेक्ट। आप चाहो तो अपने ब्लड रिपोर्ट करा लेना।
तो उन्हीं गुरुजी से मैं पूछना चाह रहा हूँ कि अगर उन्होंने कभी गलती से इनका कुछ रिसर्च पेपर वगैरह उठाया हो, तो फॉर एग्जांपल आप एम के सिक्स सेवन सेवन का अगर रिसर्च पेपर उठाएं या फिर और भी कई ऐसे SARMs हैं जिनका आप रिसर्च पेपर उठाएं, उनको नहीं मिल रहा है, उनके लिए हम पब्लिश कर देंगे उस रिसर्च पेपर को एक साइट के ऊपर, ताकि आपको रिसीव हो जाए। तो मोस्ट चांसेस ये होंगे कि कुछ दिनों के बाद मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसको लिंक कर दूंगा, जहाँ पे वो सारे रिसर्च पेपर एक जगह पे पब्लिश्ड होंगे, आप जाके वहाँ पढ़ सकते हैं कि इन पर क्या क्या लिखा हुआ है। तो जिन ऑब्जेक्ट्स ने SARMS को यूज़ किया था उनको पर्टिकुलर टाइम तक कुछ नहीं हुआ था, यानी कि एक लिमिटेड पीरियड तक। उसके बाद उन लोगों को SARMS देना बंद कर दिया। वो इंसान नहीं थे, वो थे चूहे और बंदर। चूहों और बंदर को दिया गया था ये, और इफेक्टिव मतलब छः या सात सालों के बाद देखा गया कि उनकी बॉडी में कैंसरस सेल्स डेवलप हो गए उनके अंदर। तो आप बोलेंगे भैया कैंसर तो किसी को भी हो सकता है, तो सारे ऑब्जेक्ट्स को नहीं हो सकता है। मतलब कि अस्सी परसेंट ऑब्जेक्ट्स को कैंसर हो गया था वहाँ पे छः सात साल के बाद। तो यानी कि अगर एक्चुअल में SARMS ऐसे काम कर रहे हैं तो छः सात साल के बाद आपको भी कैंसर हो सकने के चांसेस हैं कि अगर आप इसको इस तरह से कंज्यूम कर रहे हो। अभी मेरे को पता है कि लोग आगे कुछ ना कुछ बकने वाले होंगे नीचे, अब तेरे को क्या पता है कि SARMS क्या होते हैं ये और वो। तो भैया आप कंज्यूम करो, आप खाओ, बिल्कुल बिंदास होके खाओ। मैं तो दोनों ही मना करता हूँ लेने के लिए, आपको जो लेना है वो ले लो। अब मैं अगला जो हमारा आता है कि लोग कितना ANABOLICS को जानते हैं और कितना SARMS को जानते हैं। अगर हम इसको एक झटके में तोड़ें तो बात यह है कि अगर मैं आपसे यानी मेरे सब्सक्राइबर से ये पूछूं कि वो ANABOLICS को कितना जानते हैं, तो मेरे हिसाब से नब्बे परसेंट सब्सक्राइबर आपको एक एक बात बता देगा कि ये वाला एनाबॉलिक ऐसे काम कर रहा है, ये वाला एनाबॉलिक ऐसे काम कर रहा है, सब कुछ बता देगा। मगर आप किसी भी गुरुदेव से जाके पूछ लेना कि ये SARMS कैसे काम कर रहे हैं, तो आपको एक बंदा नहीं बता सकता कि ये SARMS कैसे काम कर रहे हैं, आपकी बॉडी में जाके कर क्या रहे हैं। दो रीज़न है उसके। पहला, उन्होंने कभी पढ़ा नहीं है कि SARMS हैं क्या और कैसे काम कर रहे हैं। दूसरा, वो कभी पढ़ना भी नहीं चाहते। वो सोचते हैं कि हमने खा लिए हैं, हमारी थोड़ी सी बॉडी तो बनी गई थी खा के, तो यानी इनको भी दे देंगे तो इनकी भी बनी जाएगी। बेसिकली हो क्या रहा है, भेड़ चाल चल रही है, यानी हमने तो खाया था, थोड़ा सा तो कुछ बन गया था। उसके बाद हम आगे जो बात करते हैं वो बात करते हैं कि रिसर्च और रिपोर्ट्स के ऊपर, कि कितनी इनके ऊपर रिसर्च अवेलेबल है और कितनी नहीं। तो अगर हम ANABOLICS की बात करें यहाँ पे, तो ANABOLICS के पास टन्स में रिपोर्ट्स अवेलेबल होंगी आपके पास कि ANABOLICS कैसे काम कर रहे हैं, कैसे एथलेटिक परफॉर्मेंस को एनहांस कर रहे हैं और हमारी बॉडी में क्या क्या कर रहे हैं। अगर बात करें अगर SARMS की, तो यहाँ पे ज़ीरो रिपोर्ट्स और रिसर्च अवेलेबल मिलेंगी आपको, या बहुत ही मिनिमम मिलेंगी। आपको SARMS के बारे में कुछ बताया जा रहा होगा कि ये हमारी बॉडी में क्या कर रहा है जाके। अगला पॉइंट आता है कि SARM ANABOLICS तो स्टेरॉइड्स हैं ही, मगर SARMS स्टेरॉइडल है या नहीं है, क्योंकि सब लोग ये बोलते हैं कि ये स्टेरॉइड नहीं है, तो मैं उनकी बात एकदम सच मान लेता हूँ कि ये स्टेरॉइड नहीं है। अब आपको मेरे सिर्फ एक सवाल का जवाब देना है, वो लोग जो अब ये बता रहे हैं कि SARMS स्टेरॉइड्स नहीं है, तो प्लीज़ आप मुझे ये बता दीजिए एक बार कि जितना मैंने आज तक पढ़ा है, और शायद आपने भी दो चार किताबें अगर उठाई होंगी तो आपने भी यही पढ़ा होगा कि हमारी बॉडी में प्राइमरी हार्मोन जो मसल बनाता है वो टेस्टोस्टेरोन है। यानी कि आपको अगर मसल बिल्ड करना है तो आपकी बॉडी का टेस्टोस्टेरोन लेवल अच्छा होना चाहिए, या फिर आप जो है बाहर से भी अगर लेते हो तो वो टेस्टोस्टेरोन ही होते हैं या उसके डेरिवेटिव्स होते हैं जो आपके लिए मसल बना देते हैं। तो ये बताइए कि SARMS में ऐसा कौन सा अमृत वाला हार्मोन पड़ा हुआ है जो आपके लिए मसल बिल्ड कर देता है बिना टेस्टोस्टेरोन के? तो मेरे हिसाब से तो वही इसका जवाब दे नहीं सकते। तो अगर आप फॉर your kind information कि अगर आप इसको भी यूज़ करते हैं तो ये आपके नेचुरल टेस्टोस्टेरोन लेवल्स को मिमिक करता है और सप्रेस करता है SARMS भी। तो अगर ये ऐसा कर रहा है तो ये भी स्टेरॉइडल ही हुआ ना, ये नॉन स्टेरॉइडल कैसे हो गया मेरे को समझ में नहीं आया। कोई भी SARMS आप कंज्यूम करोगे आपके नेचुरल टेस्टोस्टेरोन लेवल सप्रेस होंगे, और इसके लिए भी वही एक similar kind of P C T को रन किया जाता है। तो अगर ये स्टेरॉइडल नहीं होते तो आपको किसी भी तरह की पी सी टी रन करने की ज़रूरत ही नहीं होती। इनफैक्ट ये आपके नेचुरल टेस्टोस्टेरोन लेवल्स को वहाँ पहुँचा देते जहाँ पे आपके जो है नहीं पहुँच सकते नेचुरली। तो अगर ऐसा है तो ये वो क्यों नहीं कर पा रहे हैं? इसका टोटल जो मेरे को जो चीज़ें समझ में आती हैं, और शायद आपको इन पॉइंट से कुछ कुछ चीज़ें समझ में आए कि SARMS जो है वो अभी भी हिडन है, और जैसा कि आपको सभी लोग बोल रहे हैं कि SARMS जो है मार्केट में सारी नकली अवेलेबल है, तो चांसेस बहुत हाई है कि उसके अंदर भी काइंड ऑफ स्टेरॉइड्स या कोई और स्टेरॉइड उसके अंदर डाल के आपको दिया जा रहा है और उससे आपकी मसल बिल्ड हो रही है। और कई लोगों के तो घर के छत पे भी जो है ना SARMS बनते हैं, तो कुछ नहीं कह सकते हम इसके ऊपर कि किससे लें और कहाँ से लें। और बस मैं तो ये कहना चाहूँगा कि मेरी तरफ से तो SARMS और ANABOLICS दोनों के लिए ही मना है। तो जो लोग बिल्ड करना चाहते हैं, एथलीट हैं, उनके लिए शायद एक बार के लिए सोचा जा सकता है, मगर वहाँ पे भी SARMS की कोई ज़रूरत नहीं होती और SARMS आपको फिजिक दे भी नहीं सकते हैं। Waste of time, waste of money ही है SARMS. तो इससे अच्छा है कि वो चीज़ लो जिसके बारे में पता है, लोग जानते हैं कहाँ पे क्या कर रहा है। और ANABOLICS के ऊपर ऐसी ऐसी चीज़ें अवेलेबल हैं कि अगर आप उसको कंज्यूम करते हो तो आपके साइड इफ़ेक्ट्स को बहुत मिनिमम किया जा सकता है। मगर SARMS के साथ दिक्कत ये है कि आपको यही नहीं पता कि ये काम कैसे कर रहा है, तो इसके साइड इफ़ेक्ट्स को आप मिनिमम कैसे करोगे। एक और जो चीज़ जो देखी गई है आजकल, जो मोस्ट ऑफ साइकिल जो बना रहे हैं, आपको पता है कौन बना रहे हैं, तो वो लोग जो हैं कंबाइन कर रहे हैं स्टेरॉइड के साथ SARM को, मतलब स्टेरॉइड देते हैं और SARMS को भी ऐड कर देते हैं। तो SARMS अगर इतने ही नेचुरल हैं तो स्टेरॉइड के साथ SARM देने का क्या मतलब बनता है, मेरे को अभी तक समझ में नहीं आया है क्यों दे रहे हैं SARMS को। किसी भी चीज़ को यूज़ करना है या ना करना वो आपकी अपनी कॉल रहेगी, मैं कोई होता नहीं हूँ बोलने वाला और ना ही मैं आपको बता रहा हूँ कि आपको इन दोनों में से क्या यूज़ करना है। मैं सिर्फ एक इनका साइड पिच करने की कोशिश कर रहा हूँ। जो है SARMS की साइड और थोड़ी सी ज़्यादा क्लियर या विजिबल हो जाता है, I am happy to help you कि कैसे कैसे ये काम कर रहे हैं। मगर अगर वो साइड क्लियर या विजिबल नहीं होगी मेरे सामने तो मैं बिल्कुल भी किसी को सजेशन नहीं दे सकता हूँ कि वो SARMS का यूज़ करें। वीडियो अगर पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो अगला वीडियो है एच जी एच सोमाट्रोपिन के ऊपर, तो stay tune for the somatropin video also, and thank you very much guys for watching.